Hello friends, welcome to my channel. जैसा कि आप देख रहे हैं कि RAIL जिस पटरी पर चलती है उस पटरी का inclination one is to twenty है जो यूके में होता है, और वन इज़ टू फोर्टी जो यूएसए में चलता है। तो इंडिया फॉलो करता है यूके का, यानी इंडिया का जो पटरी का inclination होता है वन इज़ टू ट्वेंटी होता है, उसी के ऊपर RAIL चलती है, जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं। और ये inclination और जो FLANGE है उसका जो कंसेप्ट दिए थे विलियम जेसप दिए थे सत्रह सौ नवासी में, इन्हीं का दिया हुआ आज तक फॉलो किया जा रहा है, लोग फॉलो कर रहे हैं। जैसा इस पिक्चर में आप देख रहे हैं, ये एक्सल बोलते हैं और एक्सल में दो चक्के लगे रहते हैं। ये चक्के का जो उभरा हुआ पार्ट है उसको FLANGE बोलते हैं, जो उठा हुआ पार्ट है, और जो हल्का जो जिसके ऊपर पटरी पर चलती है उसको थ्रेड बोलते हैं, और एक्सल के बाहरी भाग को जनरल बोलते हैं। जैसा कि इस पिक्चर में देख रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए यह बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है, क्योंकि इससे हमेशा एक नए क्वेश्चन आ ही जाता है कि सेम एक्सल के ऊपर दो चक्के लगे होते हैं, उसका डायमीटर डिफरेंस पॉइंट फाइव एम एम होता है। सेम बोगी में यह पाँच एम एम का डिफरेंस तक चलाया जा सकता है और सेम कोच में तेरह एम एम के डिफरेंस के चक्के डायमीटर तक चलाया जा सकता है। तो ये तो I C F, L H B और डेमू के लिए है। यही जब बागन की बात किया जाए तो बागन में यह सेम एक्सल पर दो चक्के होते हैं, वो चक्के का diameter difference point five M M, same bogie wagon में आपको तेरह एम एम और सेम कोच सेम बागन में सेम बागन का कोच में आपको पच्चीस एम एम का डिफरेंस तक अलाउ किया जाता है। और उसके नीचे आप जिसे देख रहे हैं कि wheel diameter new, wheel diameter new ICF का नौ सौ पंद्रह एम एम होता है, इसका कंडेमिंग आठ सौ पच्चीस एम एम होता है। फिएट में नौ सौ पंद्रह एम एम का न्यू व्हील डाया आता है, जबकि इसका कंडेमिंग आठ सौ पचपन एम एम होता है। कैसना बोगी का न्यू व्हील डाया होता है एक हज़ार एम एम, इसका कंडेमिंग होता है नौ सौ छः एम एम होता है। तो इस टाइप से इसका जो इम्पोर्टेंट डाटा था कुछ इस प्रकार से है। आपसे ये भी पूछ सकता है कि आईसीएफ का लास्ट शॉप इशू होता है आठ सौ सैंतीस एम एम, जबकि फिएट बोगी जो एल एच बी जिसको बोलते हैं उसका जो लास्ट शॉप इशू होता है वो होता है आठ सौ बासठ एम एम। किसी किसी पुराने में आपको मिलेगा कि फिएट बोगी का कंडेमिंग लिमिट आठ सौ पैंतालीस एम एम है, लेकिन अभी नए के अनुसार ये हो गया आठ सौ पचपन एम एम। कैसना बोगी में, में ये एक हज़ार एम एम है नया का और इसका कंडेमिंग का है नौ सौ छः एम एम। का ही बागन का ही बोगी लो कंटेनर बागन होता है जिसका न्यू बिल्ड आया आठ सौ चालीस एम एम होता है, जबकि कंडेमिंग बिल्ड आया सात सौ अस्सी एम एम होता है। जैसा कि इस पिक्चर में आप देख रहे हैं, व्हील गेज, व्हील गेज किसको बोलते हैं तो फ्लेंज से फ्लेंज, यानी चक्का के फ्लेंज जो ऊपरी भाग है उसके अंदर तेरह एम एम नीचे से मेजरमेंट करते हैं। फ्लेंज से फ्लेंज डिस्टेंस को बोलते हैं व्हील गेज। जैसा कि इस पिक्चर में आप देख रहे हैं व्हील गेज सोलह सौ plus two minus one M M होता है, यानी पंद्रह सौ निन्यानवे से लेकर सोलह सौ टू एम एम तक होता है। और ये व्हील बेस हो गया। व्हील बेस जो होता है कि दो एक्सल के सेंटर डिस्टेंस को व्हील बेस बोला जाता है, यानी बोगी में लगे दो एक्सल के सेंटर डिस्टेंस को जब आप मेजरमेंट करिएगा उसको व्हील बेस बोलते हैं। और व्हील बेस जनरली आईसीएफ के लिए, जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं, वो अट्ठाईस सौ छियानवे एम एम होता है। आप दो एक्सल के बीच की दूरी जब आईसीएफ में मेजर करिएगा तो अट्ठाईस सौ छियानवे एम एम होगा। जब हम, हम फिएट बोगी की बात करेंगे जो एल एच बी में लगता है तो उसका व्हील बेस पच्चीस सौ साठ एम एम होता है। जैसे कि आप पिक्चर में देख रहे हैं दो एक्सल के बीच के डिस्टेंस दिखाया गया है पच्चीस सौ साठ M M in Fiat bogie. इसके बाद बागन की बात करें जो कैसना बोगी होती है उसका जो व्हील बेस होता है वो होता है दो हज़ार plus minus five M M. तो बागन में जितने बोगियाँ होती है उसके व्हील बेस होता है दो हज़ार plus minus five M M. और ये है व्हील सेट। व्हील सेट में ये, इसका जो क्या डिफेक्ट होता है, जैसे THIN FLANGE हो गया, DEEP FLANGE हो गया, शार्प फ्लेंज हो गया, रूट रेडियस लो हो गया, होलो टायर हो गया, फ्लैट टायर हो गया, थिन टायर हो गया, इस प्रकार से ये wheeldefects आता है। तो जिसका पहला भाग आप देख रहे हैं कि व्हील फ्लेंज की मोटाई जो होता है अट्ठाईस पॉइंट फाइव एम होता है, वह घिस कर अगर सोलह एम एम हो जाए तो ये THIN FLANGE हो गया, पतला हो गया। जैसा कि पिक्चर में देख रहे हैं जहाँ गुड मार्क दिया हुआ है उसमें नहीं घुसता पूरा फ्लेंज में, जबकि जो कटकुट मार्क है उसमें पूरा घुस जा रहा है THIN FLANGE पतला होने के कारण। तो इसको बोलते हैं THIN FLANGE, जिसके कारण क्या होता है THIN FLANGE. और THIN FLANGE के कारण, कारण ट्रेन पॉइंट्स या क्रॉसिंग पर टू रूट हो सकती है, क्योंकि उसका जो फ्लेंज है वो बहुत पतला हो जाता है और जहाँ पॉइंट होता है वो टू रूट हो जाता है वहाँ से, यानी ट्रेन दो भाग में बढ़ जाती है। इसलिए इस डिफेक्ट को मेजरमेंट करके इसको हटा दिया जाता है, चक्का को हटा दिया जाता है। इसके बाद आता है व्हील फ्लेंज। व्हील फ्लेंज की ऊंचाई अट्ठाईस पॉइंट फाइव एम होती है, वो बढ़कर अगर पैंतीस एम एम हो जाए तो उसको बोलते हैं DEEP FLANGE। DEEP FLANGE से क्या होता है कि आप जैसे गेज है, wheeldefectgauge है, उसे मेजरमेंट करते हैं तो पहला भाग में नहीं सट रहा है ये पॉइंट पे, दूसरा भाग में पूरा सट जाता है, वो ने DEEP FLANGE हो गया, उसका मोटाई पैंतीस एम एम हो गया, तो DEEP FLANGE बोलते हैं इसको। इसके बाद आता है शार्प फ्लेंज। शार्प फ्लेंज जो होता है wheeldefectgauge से हम मेजरमेंट करते हैं गुलाई को, तो गुलाई क्या होता है ये चौदह एम एम का होता है नया बिल में, नया बिल में चौदह एम एम होता है। ये घिस कर पाँच एम एम होने से इसको बोलते हैं शार्प फ्लेंज हो गया। शार्प फ्लेंज के कारण RAIL ज्वाइंट पर लगे फिश प्लेट बोल्ट टूट जाता है।
जिससे रेल दुर्घटना होने की संभावना बढ़ जाती है। ये हो गया शार्प फ्लेंज। उसके बाद आता है रूट रेडियस। जो इसका जो रूट रेडियस है, जो नया बिल है उसका होता है सोलह एम एम। यह घिस कर अगर तेरह एम एम हो जाए तो इसको बोलते हैं रूट रेडियस लो हो गया। रूट रेडियस लो के कारण क्या होता है, चक्का पटरी से उतर सकती है और ट्रेन दुर्घटनाग्रस्त हो सकती है। तो ये रूट रेडियस लो नहीं होना चाहिए, लो होने से इसको फिर से बनाया जाता है। इसके बाद आता है आपका बिल गोलाई पर पाँच एम एम या उससे अधिक गड्ढा बन जाता है तो उसको बोलते हैं होलो टायर। होलो टायर में क्या होता है कि आप बिल के जैसे रखिएगा तो आप उसका पूरा बिल के सटता है नहीं है, नहीं सटता मतलब सही है। जब पूरा पूरी सट जाता है बिल के साथ मतलब होलो टायर हो गया, नाला बन गया उसमें, उसको बोलते हैं होलो टायर। ये भी डिफेक्ट बहुत ही ख़राब है। इसके बाद आता है फ्लैट टायर। फ्लैट टायर क्या होता है, ब्रेक बाइंडिंग के समय में जो रेल चक्का होता है घिस के वो एकदम सपाट हो जाता है। तो ये आईसीएफ के लिए ये पचास एम एम का परमिसिबल है, वही मालगाड़ी के लिए साठ एम एम परमिसिबल है, जबकि यही एल एच बी कोच के लिए पैंतालीस एम एम परमिसिबल है। फ्लैट टायर तक चल सकता है, उससे ज़्यादा नहीं चलेगा। इसके बाद आता है thin flange, thin tyre. Thin flange के बाद आया थिन टायर। थिन टायर क्या होता है, जब थिन टायर में क्या होता है, टायर पहले ज़माने में क्या होता है, टायर अलग से लगाए जाते थे, तो वो एक लिमिट दिया हुआ था। वो थिन टायर का साढ़े तिरसठ एम एम होता था, थिन टायर का जो मोटाई होता था वो घिस के पच्चीस एम एम हो जाता था, तो उसको थिन टायर बोलते थे। और थिन टायर अलग से लगा, जैसे पिक्चर में आप देख रहे हैं, ये अलग से थिन टायर लगाया, टायर लगाया जाता था, उसको बोलते हैं थिन टायर। अभी ये यूज नहीं होता। जैसा इस पिक्चर में आप देख रहे हैं कि व्हील का डायमीटर के हिसाब से ही हम थिकनेस ऑफ हार्ड पैकिंग दिया जाता है। जैसे आठ सौ नवासी से लेके आठ सौ चौंसठ एम एम तक रहेगा तो तेरह एम एम का हार्ड पैकिंग दिया जाएगा। आठ सौ तिरसठ एम एम से आठ सौ चालीस एम एम तक रहेगा तो छब्बीस एम एम का पैकिंग दिया जाएगा। आठ सौ चालीस एम एम से आठ सौ बीस एम एम तक बिल डाया होगा तो उसका अड़तीस एम एम पैकिंग दिया जाएगा। और आठ सौ उन्नीस एम एम से न कम रहेगा तो उसके लिए अड़तालीस एम एम का पैकिंग दिया जाएगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, जय indianrailways.